हलो दोस्तो नमस्कार मैं राज मेरा आप सभी का सुवाक्त करता हूँ तो दोस्तो आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा किस तरह से आप अपना इंस्ट्रागाम का जो अकाउंट रहता है उसको आप न्यू किस तरह से क्रियेट करेंगे अगर आपके पास में पहले से कोई अकाउंट है तो उसके बाद भी आप अपना एक न्यू अकाउंट क्रियेट कर सकते हैं अगर आप पहले बार अपना न्यू अकाउंट बनाना चाते हैं तो वो किस तरह से बनाएंगे वो भी आप इस वीडियो में जान पाएंगे सबसे पहले आपको अपनी फोन में Instagram को open कर लेना है यानि कि install कर लेना है Play Store से उसके वाद में आपको यहाँ पर open का option देखने को मिलता है डारेक्ट यहाँ से भी आप open कर सकते हैं अगर आप यहाँ से नहीं करने चाते हैं तो आपको यहाँ से back कर देना है back करने के बाद में अब आपको अपने phone की home screen पे ये देखने को मिल जाएगा Instagram का application तो आप direct वहाँ से भी open कर सकते हैं चलिए हम आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर देख सकते हैं Instagram हमारे पास में आ चुका है उसके बाद में आपको Instagram की जो application इसको open करना है जैसे आप Instagram की application उपन करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का interface देखने को मिलेगा अगर आपने पहले अपने phone में किसी भी Instagram ID को login किया है तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी अगर आप इसको remove करना चाते हैं अपने device से तो आप किस तरह से करेंगे सिक लिए अपको क्या गणकी उपर 3.kopjek करना है 3.kopjek करने के बाद में आपको remove profile from this device को उफसने इसको क करने के बाद में आपको यहां से इसको remove कर देना है अगर आपके phone में पहले से login है तो आपको उसको logout कर देना है उसके बाद में आपको नीचे देखने को मिलेगा create new account का option इस पे click करना है create new account का option इस पे click करना है अगर आपका पुराना account है तो आप उसका user name और password डाल के login कर सकते हैं अगर आप new बनाना चाते हैं तो आपको create a new account पे click करना है उसके बाद में अपना phone number है वो आपको याँ पर इंटर करना होता है अगर आप अपने गूगल अकाउंट से बनाना चाते हैं तो नीचे आपको देखने को मिलेगा या sign up with email का option इस पर आपको क्लिक करना है इस पर क्लिक करके आप अपने Google नमर से अपना Countrib Kathle बनाते हैं फो नमर आपको इंकर करना है उसके बाद में नेनक्सट प्रिक करना है जिसे नेक्सट प्रिक करन वे उसके बाद में आपके फोन के doable में एक code जाएगा उस code को आपको यहांपे fill up करना है तो आप देख सकते हैं Instagram की ओर से हमें एक code receive हुआ है तो आपको आप देख सकते हैं यहांपे Instagram का Office CL जो channel है उसके तरू हमें एक code मिला है इस code को आपको सही सिसमे fill up करना है तो आपको यहांपे कोई भी मिस्टेक नहीं करनी है जो भी code है वो आपको सही से इसमें डालना है उसके बाद में next का option है इस पर क्लिक करना है next की option पर जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद में आप से एक पुछह जाएगा कि आप एक जो strong password है वो आपको यहां पर create करना है एक strong सा password आपको यहां पर बना लेना है वो किस तरह से बनाएंगे वो आपको मैं बता देता हूँ सबसे पहले आपको इसमें add direct use करना है उसके बाद में आपको अपना name है वो डालना है और उसके बाद में कुछ आपको digit यहां पर लिख देने है नमर आपको लिख देने है उस अपको इपना जो date 13 है वो आपको select करना है तो आपको यहां पर सही से अपना date Fix करना है तो ऐसके बाद जीसे दालना है तो आपकोa solidis है आपक्षोEST connection करेंगी तो और आपको यहाद रही गाएक अगर सहीर गातो तो तो इसलिए आप कर इसमने अपना डेटर वरत है वो सही से डालें उसके बाद में आपको next पे क्लिक करना है next के option पे जैसे क्लिक करेंगे तो उसके बाद में आपके सामने कुछ एक निया पेज़े वो open हो गया आएगा अब आपको यहां पे अपना full name है वो इंटर करना है यानि कि आपको अपना जो profile name रेता है वो आपको इंटर करना है चलिए यहां से में अपना जो full name है वो type कर देते हैं उसके बाद में आपको next का option पे जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज़े वो show होगा थोड़ अस आपको यहां पे wait करना है हमारा name हो यहां पे verify हो रहा है उसके बाद में आपको यहां पे यूजर नेम देखनी को मिलेगा अगर आप इस तरह का यूजर नेम रखना चाते हैं तो रख सकते हैं अगर आपको यह यूजर नेम पसंद नहीं है तो आपको इसको हटाके अपना खुझ से एक यूजर नेम वो बना सकती है तो आपको बता दूँ कि आपको इसमें एक unique सा यूजर नेम बनाना है जो पहले से किसे ने Instagram में यूजर ना किया हो तो आप देख सकते हैं हमें यहां पे इस तरह से यूजरनेम बहुत चुका है उसके बाद में आपको next का option इस प्रक्लिक करना है next के option पर जैसी क्लिक करेंगे थोड़सा आपको यहां पर wait करना होता है तो दोस्तों आप पर अपना एक unique सा username डालने के बाद में I agree का option इस प्रक्लिक करना है जो Instagram की term and condition है इसको आपको यहां पर I agree करना होता है तो थोड़सा आपको यहां पर wait करना रहता है थोड़सा wait complete होने के बाद में आपका जो Instagram का account हो successfully यहां पर create हो जाता है तो आप देख सकते हैं यहां पर हमारा जो Instagram का account हो create हो चुका है अब आपको यहां पर add picture का option इस प्रक् सकते हैं नहीं तो आप इसकी पिक्लिक कर सकते हैं उसके बाद में आपको एड़ पिक्चर को उपसने स्पिक्लिक करेंगे चूज फ्रॉम गैलरी को उपसने स्पिक्लिक करना है और परमिशन को लाओ करना है परमिशन लाओ करने के बाद में आप चाहें तो अपनी फोटो को कर सकते हैं सही से एडिट प्लिक करके इसपोटो को यहाँ पहरे कस्ट्स कर सकते हैं उसके बाद उप्र लुए का सिने क्लिक करना है और आपको नीच सिने लापको प्रोफाइल इसम्हार पर सेट हो जाएगी अब आपके सामने इंस्टागाम की और से वेलकम का जो बेजवशो हो रहा है थोड़स आपको यहां पर वेट करना है उसके बाद में नेक्स्ट को आपको उपसे देखने को मिलेगा आपको नेक्स्ट पे लिए करना है उसके बाद में आपको permission को allow कर देना है permission allow करने के बाद में आप चाहें तो इसको skip कर सकते हैं या फिर आप continue पे click कर सकते हैं तो यहां पे हम skip पे click करते हैं skip पे click करने के बाद में कुछ Instagram user को आपको यहां पे follow करना रहता है यहां पर maximum 5 यहां पर दिखाए दे रहे हैं तो आप जिन को follow करना चाहते हैं उनको आप कर सकते हैं उसके बाद में आपको next का उपसने इस पे क्लिक करना है continue पे आपको क्लिक करना है उसके बाद में करने के बाद में अपने अपने बाइयों में अपने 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 बारे में कुछ भी यहां पर सकते हैं विश्कों को भी एड कर सकते हैं और अपनी हिसाड़ से पनी प्रोफाल को कंप्लीट कर सकते हैं तो दोस्तों आज के वीडियो में बस नहीं मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार